Hello students, welcome back to my channel, your channel Puneet Sir Ki Pathshala. और आज बात करने जा रहे हैं खूबसूरत सा लेक्चर जो कि होगा class 8 RS Aggarwal solution chapter number 2 exponent exercise 2B का क्वेश्चन नंबर 2। बिना देरी किए इस लेक्चर को शुरू करते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, हाँ तो भैया क्वेश्चन तो ये रहा, ठीक है। इसके बाद जो हमको करना है वो करना है, उसकी बातें क्या करनी है सुनो। सबसे पहले, इसके पहले हमने करा था सर स्टैंडर्ड फॉर्म। क्या करा था sir? Standard form. What is standard form? मैंने कहा था किसी भी नंबर को हम एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिख सकते हैं। तो स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होती है? एक्सपोनेंशियल फॉर्म ही होती है, बस थोड़ा सा चेंजेस होते हैं। किसी भी नंबर को अगर आप इस फॉर्म में लिखना चाहो, m into ten to the power n के फॉर्म में, किसके फॉर्म में? M into ten to the power n के फॉर्म में। आप देखेंगे कि जो m है वो m एक ऐसा नंबर है जो कि कहां से कहां तक बिलोंग करता है सर? वो करता है 1 से बड़ा या 1 के बराबर या 10 से छोटा। मतलब m जो नंबर होगा वो किसके बराबर होगा? 1 के बराबर भी हो सकता है और 10 से छोटा भी हो सकता है, बस इन दोनों के बीच में होना चाहिए या 1 होना चाहिए, 10 नहीं होना चाहिए, ठीक है। पहली चीज। दूसरी चीज ये है कि ये इनटू में 10 की पावर में n है और n जो है वो किसी भी प्रकार का इंटीजर हो सकता है, प्लस या माइनस फर्क नहीं पड़ता, पॉइंट नहीं होना चाहिए, सिर्फ क्या होना चाहिए? इंटीजर, ठीक है। जैसे आपने देखा कि ये रहे कुछ क्वेश्चन, देखो आप देखो ये जो m है वो 1 और 10 के बीच में है, ये जो है 6.912 ये भी 10 के बीच में है, ये भी m है, ये भी m है, ये भी m है, ये भी m है। देखो आप 10 और 10 के बीच में ही है, 1 और 10 के बीच में ही है, ध्यान से देखना, 1 और 10 के बीच में ही है। और ये जितने भी नंबर है, अभी तो वैसे पॉजिटिव दिख रहे हैं आपको, नेगेटिव भी दिखेंगे, ये सारे नंबर्स कैसे हैं? इंटीजर हैं, यहाँ पॉइंट पॉइंट नहीं है। तो ये सभी स्टैंडर्ड फॉर्म में है। अब हमको क्या करना है, इसको यूजुअल फॉर्म में लेके आना है। तो इसके पिछले लेक्चर में मैंने आपको स्टैंडर्ड फॉर्म में बनाया था, बनाना सिखाया था यूजुअल फॉर्म से। अब मैं आपको बताने वाला हूं स्टैंडर्ड फॉर्म से यूजुअल फॉर्म कैसे करते हैं, ठीक है। पहले यूजुअल फॉर्म समझते हैं। मान लीजिए मैं लिखा हुआ seven four point four two three seven, ठीक है। ये जो नंबर है ये एक्चुअली में स्टैंडर्ड फॉर्म में। सर कैसे? अरे भैया देखो ना, ये m into ten to the power sir zero <laughs> देखो ना यहाँ कुछ नहीं है तो 10 की पावर 0 लिख सकते हो, किसी की भी पावर 0, a की power 0 is equal to 1, है ना। तो ये मैंने आपको सिखा रखा है ना, चिंता वाली बात नहीं है, सब सीख लोगे आप, ये आपको पता ही है, है ना। ये हमारा स्टैंडर्ड फॉर्म है। मैंने लिखा, मैंने कहा, अ, 237.42। अब मुझे इसको क्या में लिखना है, मुझे स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है। तो मैं इसको पॉइंट को किधर खसकाऊंगा, इस साइड या इस साइड पर? सर इस साइड खसकाया तो m जो है वो 10 से बड़ा हो जाएगा, तो हमें m की वैल्यू कैसी चाहिए, 1 और 10 के बीच में, 1 और 10 के बीच में चाहिए, 1 बराबर हो सकती है। तो मैंने खसकाया 1 2 3 बार खसकाया तो आया 7.3 Sorry seven point two three seven four two, और कितनी बार खसकाया था सर? तीन बार खसकाया था। कितनी बार खसकाया था? तीन बार, एक दो तीन, तो टेन की पावर थ्री। और ये पॉजिटिव रहेगा क्योंकि मैंने बताया था लेफ्ट से राइट है ना। अब जब मैं इसका उल्टा करना चाहूंगा, वापस मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या होगा, power हटेगा तो वापस से इस तरफ शिफ्ट हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? हाँ सर हो जाएगा। इसका मतलब अब मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो करेंगे एक दो तीन बार खसकेगा तो आएगा seven two three seven point four two. मतलब ये हटाऊंगा तो इस साइड शिफ्ट करेंगे, इसको लगाना है तो इस साइड शिफ्ट करेंगे। समझ में आया? हाँ सर, एक सीख लो बाकी अपने आप समझ में आ जाता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी पॉजिटिव वाले हैं तो इसलिए पॉजिटिव वाले कंफ्यूज नहीं करेंगे। देखो थ्री पॉइंट सेवन फोर, फिर से three point seven four multiplied by ten to the power five, कितनी बार खसकेगा पॉइंट? पांच बार खसकेगा। अब यहां पर पॉइंट, यहां देखो टेन की पावर फाइव लगा हुआ है, हटाना है, ध्यान से देखना। तो मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूं, जब पॉइंट मल्टीप्लाई होता है तो कितनी बार, तो हम इसको ऐसे लिखेंगे सबसे पहले three point seven four multiplied by एक दो तीन चार पांच, क्लियर। अब टेन देखो ये वन लाख को मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो पॉइंट इधर खसकेगा एक, देखो देखो ध्यान से, अगर मैं लिखा थर्टी सेवन तो क्या हुआ, टेन हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया तो फिर थर्टी सेवन हंड्रेड हो जाता है, नहीं हो जाता? हाँ सर हो जाता है। अब इसके बाद पॉइंट के बाद क्या है, जीरो जीरो ही तो है, तो कितनी बार खसका, दो बार खसक जाता ना। ऐसे में लिखा थ्री पॉइंट सेवन इंटू टेन की पावर टू या टेन, टेन ही कर दो तो थ्री पॉइंट सेवन यानी थर्टी सेवन हो जाएगा ना टेन से मल्टीप्लाई करने में, तो पॉइंट इधर खसक रहा है। जब मैं एक्सपोनेंट वाला पावर वो हटा रहा हूँ, टेन की पावर एन के फॉर्म में जो लिखा हुआ है उसको हटा रहा हूँ, तो इसको इधर लिया तो कितनी बार खसकेगा सर, एक दो तीन चार पांच, तो आएगा थ्री सेवन फोर, एक दो तीन चार पांच, और this is your answer. Clear? हाँ सर बिल्कुल समझ में आ गया। तो अब पॉइंट इधर खसकाना जब ये पॉजिटिव पावर को हमें रिमूव करना है, ठीक है ना, बढ़िया। अब हमें वो चीज हटानी है तो उसको हटाने का प्रोसेस क्या है, उसका उल्टा कर दो। देखो ध्यान से सुनो, ध्यान सुनो, कंफ्यूज होंगे आप लोग मुझे पता है। मैं लिखा थ्री सेवन फोर एक दो तीन, ठीक है। अगर मैंने ये लिखा है और मुझे इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है तो अब मैं टेन की पावर समथिंग को ऐड कर रहा हूं, इंक्लूड कर रहा हूं, तो मेरा पॉइंट यहां है एक दो तीन चार पांच, तो आया three point seven four into ten to the power पांच। पॉजिटिव वाला जोड़ा कि नहीं जोड़ा? तो मैंने क्या सिखाया था, जब आप पॉइंट को खसका रहे हैं फ्रॉम राइट टू लेफ्ट और इंक्लूड कर रहे हैं टेन की पावर फाइव, तो आप क्या करेंगे, आप क्या करेंगे, पॉजिटिव पावर ले लेंगे। अब इसको हटा रहे हैं तो इसका उल्टा कर दो, वापस उधर ले जाओ, तो एक दो, अरे सर नहीं समझ में आ रहा रे, अरे नहीं आ रहा है, मैं समझाता हूं, चिंता मत करो, मैं मैं समझाता हूं। करना वही है जो मैंने समझाया, ठीक है। देखो ध्यान से, अरे चल क्यों नहीं रहा रे, कुछ हो गया क्या? हाँ सर चल तो रहा है, हाँ ठीक है ठीक, चल रहा चल रहा है। अरे वो ज्यादा काम कर लो ना बोर्ड पे तो ऐसे ही चलता है। चलो देखो देखो ध्यान से, मैं समझाता हूं, मैं समझाता हूं। आपने लिखा 3.74 into ten to the power 5, बोलो हाँ या ना? ध्यान से देखो, अब मुझे इसको कितनी बार खसकाना है बेटा? सर 5 बार खसकाना है। कितनी बार? 5 बार। मैंने क्या बताया था, जब लेफ्ट से राइट जाऊंगा तो power में क्या आएगा? नेगेटिव, है ना, यही बताया था ना। लेकिन बेटा वो ऐड करने के लिए बता, वही करो, चिंता मत करो, करो। देखो कितनी बार खसका, 5 बार, 1 2, देखो ध्यान से, 3.74 कितनी बार? 5 बार, 1 2 3 4 5, कितने जीरो और लग गए? 1 2 और 3, और 10 की power माइनस फाइव ऐड कर दो, और ये ऑलरेडी था, ये हो गया 10 की power 5। बोलो हाँ या ना? आ, अब आ गया समझ में। अब इन दोनों कैंसिल आउट कर दोगे तो कितना बचेगा? सिर्फ इतना बचेगा, ये बच गया सर। बहुत शानदार समझ में आ गया। कर वही रहे हैं, जब हम लेफ्ट से राइट जा रहे हैं तो हम 10 की power माइनस फाइव ही इंक्लूड कर रहे हैं इसमें, लेकिन अब वो माइनस फाइव प्लस फाइव के साथ क्या हो रहा है? खत्म, जीरो। और देख लो 10 की power minus five plus five कितना हो गया? 10 की power जीरो, 10 की power जीरो कितना होता है सर? 1 होता है, 1 होता है, अभी बताया, ठीक है। बढ़िया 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 बढ़िया, बहुत शानदार। अब आ गया समझ में मेरे ख्याल से, है ना। अगला क्वेश्चन करके देखो जरा, 6.912 कितनी बार खसकाना है सर? 10 की power 8, 8 बार खसकाना है। किधर खसकेगा सर? इस साइड। मेरे को तो इस पॉइंट को नॉर्मल यूजुअल फॉर्म में लेके आना है, तो मैं इस साइड ना जाकर इस साइड जा रहा हूं। कितनी बार? 8 बार मल्टीप्लाई कर रहा हूं। अरे 10 की power 8 का मल्टीप्लाई कर रहा हूं, किधर खसकेगा? इधर। 1 2 3 4 5 6 7 8, पॉइंट यहां आ गया, सब जगह जीरो फिल कर दो, जीरो फिल कर दो, फिल कर दिया। और यहां पर हमने क्या खसकाया? पॉइंट इधर कितनी बार? कितनी? माइनस आठ बार, 10 की power माइनस आठ, और ये ऑलरेडी लिखा हुआ था, माइनस आठ प्लस आठ कितना हो गया? जीरो। तो ये आंसर हो गया 6 9 1 2 1 2 3 4 5। समझ में आया? समझ में आया? ज्यादा टफ नहीं है बच्चों, ज्यादा टफ नहीं है, आपको एक ही चीज समझनी है। मैं देखो फिर से समझा देता हूं, इसके पिछले लेक्चर वाले देख के आओ बेटा। मैंने लिखा था 3.74, ठीक है। मैंने कहा था इसको पॉइंट हटाओगे तो क्या करोगे? नीचे दो जीरो लगा दोगे, ये तो सबको पता है सर। पॉइंट हटाते हैं जितने डिजिट रहते हैं डेसिमल के बाद उतने जीरो नीचे लग जाते हैं। हाँ सर। अब मैं लिखा 374, 374 डिवाइडेड बाय 10 की power 2 है, ऊपर गया तो 10 की power माइनस हो गई, यानी 374 into ten to the power minus two है कि नहीं? बोलो हाँ।
अब हमने कहा कि इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लेके आइए भैया, तो स्टैंडर्ड फॉर्म में क्या हो गया, एक दो, दो बार खसका तो कितना seven point, three point seven four into इधर खसका है तो पॉजिटिव, उधर खसका है तो नेगेटिव, और ये ऑलरेडी था तो हमने कर दिया minus two, minus two plus two कितना हो गया जीरो, तो आ गया ये स्टैंडर्ड फॉर्म में। अब वापस से अगर इसको इस फॉर्म में लेके जाना है तो ध्यान से देखो कैसे कर सकते हैं हम, three point seven four divided by, फिर से वही कर दो। अब डिवाइड करने का मतलब होता है पावर को कितनी करना, माइनस माइनस में लेके जाना, ठीक है। तो कितनी बार लेके जाएंगे, अगर मैं इसको वापस से इस फॉर्म में लेके आऊंगा तो दो बार इधर ले जाएंगे, इस साइड जाएंगे तो नेगेटिव। बहुत बढ़िया, बहुत। चलिए अगला करते हैं ये वाला, देखो four one two five three into ten to the power seven, सात बार मल्टीप्लाई कर रहे हैं, सात बार इधर खसका तो एक दो तीन चार पांच, अब देखो सात बार मल्टीप्लाई कर रहे हैं, इधर खसक रहा है तो नेगेटिव है ना, इधर खसक रहा है तो नेगेटिव, बस इतना दिमाग में रखना, इधर खसक रहा है तो पॉजिटिव। दो कैसे, one two three four, four one two five three, one two three four five six seven, इधर आ गया पॉइंट, जीरो ऐड कर दो वहां पर, और यहां ऑलरेडी लिखा हुआ था, अब मैंने इस साइड खसकाया है तो टेन की पावर कितनी बार खसकाया सर, नेगेटिव सेवन बार, और ये पॉजिटिव तो ऑलरेडी था, इसको कैंसिल कर देंगे तो कितना हो जाएगा जीरो, और टेन की पावर जीरो इज वन, तो आंसर आएगा ये, ये आ गया यूजुअल फॉर्म। बोलो पिक्चर क्लियर है? देखो ये समझने वाली बात है, कंफ्यूजन ये होगा कि किधर खसकाएं तो किधर क्या होगा। आप एक ही चीज समझो, बाकी चीज अपने आप समझ में आ जाएगी। करना क्या है, करना यह है कि अगर आप राइट टू लेफ्ट जा रहे हैं तो टेन की पावर में एडिशन होगा, प्लस एन आएगा, और अगर आप राइट टू लेफ्ट जा रहे हैं तो टेन की पावर में माइनस एन आएगा। बस इतना समझना है, और जो लिखा हुआ है उसके साथ मल्टीप्लाई कर दो बस। अब आप बोलोगे सर आपको कैसे पता सेवन बार खसकना है, अरे मल्टीप्लाई तो सेवन बार ही हो रहा है ना। बहुत शानदार, बढ़िया। अगला देखो, चलो ये वाला करता हूं, ये वाला करता हूं। देखो one point six seven nine into ten to the power nine, अब मल्टीप्लाई कर रहा हूं, ठीक है, ध्यान से देखना, मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो ऑब्वियसली मेरा जो ये जो नंबर, देखो किसी भी बड़े नंबर से, देखो टेन की power nine is very big number, और वन पॉइंट सेवन सिक्स जब नंबर बड़ा होता है तो पॉइंट इस साइड खसकता है, ये तो पक्का है। हम्म। अब पॉइंट इधर से इधर खसक रहा है, यानी टेन की पावर में जितनी बार खसकेगा उतना नेगेटिव आ जाएगा। मुझे कितनी बार खसकाना है सर? नौ बार खसकाना है, नौ बार खसका दो। देखो एक दो तीन, तो ये आ गया वन सिक्स सेवन नाइन, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, और ये पॉइंट इधर आ गया। जहां कुछ नहीं है वहां जीरो फिल कर दो। किधर से किधर गए थे? लेफ्ट टू राइट, टेन की पावर माइनस नाइन, ये ऑलरेडी था, टेन की पावर नाइन, ये कैंसिल आउट हो गया, टेन की पावर, अरे यार टेन की power minus nine into ten की power nine is equal to ten की power minus nine plus nine plus nine zero, ten की पावर जीरो इज वन। ये बार बार थोड़ी अपन समझेंगे, ये बेसिक है, ठीक है। तो ये कितना हो गया, ये हमारा रिजल्ट आ गया।
क्लियर? तो ऐसे ही ट्राई करो क्वेश्चंस और आपको समझ में आते चलेगा। बस जो बच्चे शुरुआत से लेक्चर्स को देख रहे हैं उनको बहुत प्यारा समझ में आ जाएगा, जिनको नहीं समझ में आ रहा कमेंट बॉक्स में लिख दो यार भाई, मैं फिर से कोशिश करूंगा आपके लिए वीडियो बनाने की। तो इस लेक्चर में इतना ही। आई होप आपको लेक्चर समझ में आ गया, लेक्चर समझ में आ गया, पसंद आ गया, पसंद आ गया तो लाइक कर दो, चैनल में न तो सब्सक्राइब कर दो, वो लाइक वाला बटन है और वो सब्सक्राइब वाला बटन है, दबा दो। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए पढ़ते रहो, बढ़ते रहो, देखते रहो Puneet Sir Ki Pathshala। जय हिंद।